हेलो फ्रेंड्स, सोशल साइंस के अपने लास्ट वीडियो में हमने महाजनपदों का उदय पढ़ा, जिसमें हमने जाना कि कितने महाजनपद थे, उनका उदय कैसे हुआ, कहाँ से उनकी जानकारी मिली। ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें हमने अपनी लास्ट वीडियो में देखी थी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे उन्हीं महाजनपदों में से एक महाजनपद जिसका नाम है मगध। ठीक है, तो मगध के बारे में हम बात करेंगे। मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि मगध जो महाजनपद था वो सबसे शक्तिशाली था। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कौन-कौन से वंश थे जिन्होंने मगध पर अपना अधिकार किया। ठीक है, इसमें पहला जो वंश आता है वो आता है आपका बृहद्रथ वंश। ठीक है, तो बृहद्रथ वंश की बात कर लेते हैं। प्राचीनतम ज्ञात वंशों में मगध पर शासन करने वाला प्राचीनतम वंश बृहद्रथ था। ठीक है, मतलब जो भी स्रोत हमें मिले हुए हैं उनसे हमें ये जानकारी मिलती है कि सबसे पहला वंश जिसने मगध पर अपना अधिकार किया था वो कौन सा था, तो वो बृहद्रथ था। इस वंश का संस्थापक कौन था, तो बृहद्रथ था। जबकि इस वंश का सबसे प्रतापी शासक बृहद्रथ का पुत्र जरासंध था। ठीक है, तो जरासंध का नाम आपने बहुत सुना होगा, महाभारत में भी सुनने को मिला है। ठीक है, तो गा की जगह घा कर लेना इसमें। तो बृहद्रथ की अगर हम बात करें तो प्राचीनतम जो ज्ञात है, जितने भी हमें चीज़ें मिलती हैं प्राचीनतम, उनसे हमें पता चलता है कि जो सबसे पहला वंश था जिसने मगध पर अपना शासन किया वो था बृहद्रथ वंश। इसके संस्थापक भी कौन थे, तो बृहद्रथ थे। और जबकि अगर सबसे प्रतापी शासक देखें बृहद्रथ वंश का, तो वो बृहद्रथ का पुत्र कौन था, जरासंध। ठीक है, वो सबसे प्रतापी शासक था इस वंश का। फिर जो दूसरा वंश आया मगध पर जिसने अपना शासन किया वो कौन सा था, तो वो था आपका हर्यक वंश। हर्यक वंश की बात करें तो इसका संस्थापक कौन था, बिंबिसार था, जो कि सबसे शक्तिशाली शासक था और जिसका पुत्र अजातशत्रु जो था वो सबसे शक्तिशाली था। ठीक है, अगर हम बात करें हर्यक वंश की तो इस-, इसका संस्थापक कौन था, तो इसका संस्थापक था आपका बिंबिसार। और इसका जो पुत्र था वो सबसे शक्तिशाली माना जाता है जिसका नाम था अजातशत्रु। अजातशत्रु ने गद्दी पाने के लिए अपने पितृ, अ, सॉरी, पिता की हत्या कर दी और इस वंश को पितृहत्या वंश भी कहते हैं। ठीक है, अगर हर्यक वंश की बात करें तो ये सबसे पहला पहला वंश कौन सा आया, वो था बृहद्रथ वंश, उसने अधिकार किया। उसके बाद जो दूसरा वंश आया जिसने मगध पर अपना शासन किया वो था हर्यक वंश। हर्यक वंश की विशेषता ये थी कि इसमें जितने भी शासक हैं उन्होंने अपने पिता की हत्या कर दी। जैसे क्या, इसका जो संस्थापक था वो था बिंबिसार। बिंबिसार का जो पुत्र था वो सबसे शक्तिशाली था अजातशत्रु। उसने अपनी गद्दी पाने के लिए क्या किया, अपने पिता की हत्या कर दी, यानी कि बिंबिसार की हत्या कर दी। फिर अजातशत्रु का पुत्र हुआ उदयन। उदयन की बात करें तो उसने गद्दी पाने के लिए अपने पिता की हत्या कर दी, यानी कि अजातशत्रु की हत्या कर दी। तो इसलिए ये प-, जो वंश था वो पितृहत्या, पितृहंता वंश कहलाया। ठीक है, क्योंकि सभी अपने पिता की हत्या करके गद्दी पा रहे थे। ठीक है, तो ये हर्यक वंश हो गया। तीसरा जो वंश था महत्वपूर्ण जिसने मगध पर शासन किया वो था शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश की अगर हम बात करें तो शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन था, शिशुनाग था। ठीक है, तो शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन था, शिशुनाग था। इस वंश का सबसे प्रतापी शासक कालाशोक था। ठीक है, कालाशोक का नाम आपने सुना होगा, जो बौद्ध संगीतियां उनमें आपने अजातशत्रु का भी नाम सुना होगा, कालाशोक का नाम भी सुना होगा। ठीक है, तो शिशुनाग वंश की अगर हम बात करें तो इसका संस्थापक कौन था, तो शिशुनाग था। जबकि सबसे प्रतापी शासक कौन था, तो कालाशोक था।
फिर जो चौथा जो महत्वपूर्ण वंश है वो है आपका नंद वंश। नंद वंश की बात करें तो ये चौथा वंश था जिसने मगध पर अपना अधिकार किया। शिशुनाग वंश को समाप्त कर नंद वंश का उदय हुआ, ठीक है। शिशुनाग वंश को इसने अंत कर दिया इसका और नंद वंश का यहाँ पर उदय हुआ। नंद वंश का संस्थापक जो था वो महापद्मानंद था। इसी वंश के शासक धनानंद को चंद्रगुप्त मौर्य ने और उसके मंत्री कौटिल्य ने पराजित कर मौर्य वंश की स्थापना की थी, ठीक है। अगर हम नंद वंश की बात करें तो जो महापद्मानंद था वो इसका संस्थापक था, ठीक है। उसने नंद वंश की स्थापना की थी और नंद वंश की स्थापना के बाद जो महापद्मानंद का पुत्र था धनानंद, ये इसने शासन किया। और इसी धनानंद को चंद्रगुप्त मौर्य और उसके जो मंत्री थे कौटिल्य, इन्होंने पराजित करने के बाद मौर्य वंश की स्थापना की थी, ठीक है। इस यही धनानंद था जिसने कौटिल्य की बेइज्जती कर दी थी और कौटिल्य ने कहा था कि हम बदला लेंगे इसका, ठीक है। तो उसने चंद्रगुप्त मौर्य से बदला दिलवाया था, ठीक है। तो ये स्टोरी थी। सिकंदर के आक्रमण के समय मगध का जो शासक था वो धनानंद था, ठीक है। जब सिकंदर आया भारत में, उसने आक्रमण किया था उस समय भारत में आके, तो उस समय किसका शासन था? तो धनानंद का शासन चल रहा था उस समय, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, एक नंबर में पूछ सकते हैं कि सिकंदर के आक्रमण के समय भारत में या क्या है मगध में शासक कौन था? तो धनानंद था, ठीक है। तो ये नंदवंश की स्टोरी हो गई। अब हम पढ़ना है कि सिकंदर का भारत पर आक्रमण, ये सिकंदर ने भारत पर कैसे आक्रमण किया। सिकंदर जो था वो मैसेडोनिया का राजा फिलिप का पुत्र था, ठीक है। अगर हम सिकंदर की बात करें तो वो किसका पुत्र था? तो मैसेडोनिया के एक राजा थे, इनका नाम था फिलिप, तो उनका ये पुत्र था सिकंदर। वह बचपन से ही महत्वाकांक्षी था। महत्वाकांक्षी बहुत अच्छी अच्छी मतलब बड़ी बड़ी वो रखता था कि हाँ हमें ये पाना है, ये पाना है, ऐसे करके, तो बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी था और विश्व विजय का स्वप्न देखता रहता था, ठीक है। हमेशा विश्व को जीतने के सपने देखता रहता था। 336 ईस्वी पूर्व में फिलिप की हत्या कर दी गई। पिता की मृत्यु के बाद 336 ईस्वी पूर्व में सिकंदर जो है वो शासन सॉरी सिंहासन पर बैठा, ठीक है। 336 ईस्वी में क्या हुआ, जो फिलिप थे, जो सिकंदर के पिता थे, उनकी हत्या कर दी गई और उसके बाद क्या हुआ, 336 ईस्वी पूर्व में ही जो सिकंदर था वो सिंहासन पर बैठ गया। बहुत छोटी एज में ही बैठ गया था शासन सिंहासन पर। सिकंदर ने 326 ईस्वी पूर्व में भारत पर आक्रमण किया और सिंधु नदी को पार करने के बाद वह तक्षशिला की ओर बढ़ा, ठीक है। तो सिकंदर की बात करें तो सिकंदर ने क्या किया था, 326 ईस्वी पूर्व में भारत पर आक्रमण किया था। ये डेट याद रखना, ठीक है, टाइम याद रखना कि कब उसने किया था आक्रमण। तो 326 ईस्वी पूर्व में भारत पर आक्रमण किया था और सिंधु नदी को पार किया था, क्योंकि सिंधु नदी जो है वो बहती थी उस समय। तो सिंधु नदी को पार करने के बाद वो किसकी ओर बढ़ा था, तक्षशिला की ओर बढ़ा था, ठीक है। 2018 में क्वेश्चन पूछा गया कि कब भारत पर आक्रमण किया था। सिकंदर का भारत में विभिन्न राज्यों से युद्ध हुआ, ठीक है। तो उस समय तो बहुत सारे शासक थे, तो कई राज्यों से युद्ध हुआ, जैसे अश्वक जाति से युद्ध हुआ, नीशा पर आक्रमण किया, मस्क पर आक्रमण किया, आम्भी और पोरस से युद्ध हुआ, ठीक है। तो पोरस से जो युद्ध हुआ था हाइडेस्पीज का, वो बहुत ज़्यादा फेमस भी है, ठीक है। तो आम्भी और पोरस से इनसे युद्ध हुआ था, अश्वक जाति से युद्ध हुआ, नीशा पर आक्रमण किया, मस्तक पर आक्रमण किया। तो ये सारे जो विभिन्न राज्य थे उनसे युद्ध जो हुआ था सिकंदर का।
इसमें हम बात करें आम्भी की, तो आम्भी जो था वो तक्षशिला का शासक था। आम्भी ने सिकंदर से युद्ध के स्थान पर उसकी अधीनता स्वीकार कर ली थी। मतलब जो आम्भी था थोड़ा कमजोर शासक था, इसने क्या किया था, और ये तक्षशिला का उस समय शासक था, ठीक है, तो इसने क्या किया था, सिकंदर से युद्ध करने के बजाय उसकी अधीनता स्वीकार कर ली। उसने सोच लिया हम तो वैसे ही नहीं जीत पाएंगे, उसने क्या किया, जो अधीनता थी वो स्वीकार कर ली। पोरस से जो युद्ध हुआ था वो था हाइडेस्पीज का युद्ध, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट भी लिखा है कि पोरस से जो युद्ध हुआ था वो क्या कहलाता है, वो हाइडेस्पीज का युद्ध कहलाता है। हाइडेस्पीज का जो युद्ध है वो 326 ईस्वी पूर्व में सिकंदर व राजा पोरस के बीच में हुआ। कहाँ पर हुआ, तो पंजाब क्षेत्र में झेलम नदी के तट पर यह हुआ था। राजा पोरस ने बहादुरी से युद्ध लड़ा, परंतु कई कोशिशों के बाद भी हार का सामना करना पड़ा था उसे, ठीक है। अगर हम राजा पोरस की बात करें तो इनके और पुरु भी कहा जाता है ना, ठीक है, पोरस भी कहा जाता है, पुरु भी कहा जाता है। तो जो पुरु थे और जो सिकंदर था, इनके बीच में युद्ध हुआ था, वो कहलाया था हाइडेस्पीज का युद्ध, ठीक है। 326 ईस्वी पूर्व में ये युद्ध हुआ था। कहाँ पर हुआ, तो पंजाब क्षेत्र में झेलम नदी के तट पर ये युद्ध हुआ था। उसमें बहुत ज़्यादा बारिश भी हुई थी, तो युद्ध जो हुआ था वो बारिश में हुआ था। तो राजा पोरस ने बहादुरी से युद्ध लड़ा था, लेकिन बाद में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था, ठीक है, ऐसा कहा जाता है। कई जगह ये भी बताया जाता है कि वो जीत भी गए थे, ठीक है, तो कुछ भी कह सकते हैं। तो अभी जो है इसमें हार का सामना करना पड़ा था उन्हें। उसके बाद राजा स- अ, सिकंदर जो थे उन्होंने पोरस की बहादुरी से बहुत प्रभावित हुए वो, और उसने राजा पोरस से मित्रता कर ली, ठीक है। वो इतनी बहादुरी से लड़े थे तो उसके बाद वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए पोरस से, और क्या हुआ, उनसे मित्रता कर ली। सिकंदर भारत में 19 माह तक रहा, ठीक है, 19 महीने वो भारत में रहा था, और इसी काल में वो संघर्ष करता रहा, ठीक है, मतलब जब तक वो भारत में रहा वो संघर्ष करता रहा। सिकंदर का आक्रमण केवल सीमांत प्रदेशों तक था, आंतरिक भागों तक नहीं, मतलब वो बाहर के जो युद्ध प्रदेश थे ना उन्हीं से वो लड़ता रहा, अंदर तक वो आ ही नहीं पाया, ठीक है। तो भारत की जैसे बाउंड्री है तो वही बाहरी वो युद्ध लड़ता रहा सीमांत प्रदेशों पर, वो अंदर नहीं आ पाया। सिकंदर की सेना में विद्रोह, ठीक है, सिकंदर की सेना में विद्रोह क्या है, सिकंदर विजय प्राप्त करते हुए जैसे ही ब्यास नदी के तट पर पहुंचा, सिकंदर की सेना ने आगे बढ़ने से मना कर दिया। 325 ईस्वी पूर्व सिकंदर और उसकी सेना से सेना भारत से लौट गई। 323 ईस्वी पूर्व में सिकंदर जब बेबीलोन पहुंचा तो वह बीमार पड़ जाने के कारण उसकी मृत्यु हो गई। अब हुआ क्या था, युद्ध लड़ता रहा लड़ता रहा, क्योंकि वो तो महत्वाकांक्षी था, उसे जीतने से मतलब है, उसे अपने सैनिकों से मतलब ही नहीं था, क्योंकि सिकंदर ही, अब ये सोचिए कि जिता तो उस, उसके सैनिक ही रहे थे सारे युद्ध, ठीक है। अब वो बहुत थक गए थे, काफ़ी मर गए, काफ़ी बीमार थे बुरी तरीके से, लेकिन वो युद्ध पर युद्ध लड़ता जा रहा था। तो फिर एक टाइम पे उसकी जो सेना थी वो इतनी हार गई, उतनी थक गई कि उसने मना कर दिया कि अब हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो ऐसा हुआ, तो वही था कि सिकंदर जो है वो विजय प्राप्त करता हुआ जैसे ही ब्यास नदी के तट पर पहुंचा, सिकंदर की सेना ने आगे बढ़ने से मना कर दिया। 325 ईस्वी पूर्व में सिकंदर और उसकी सेना जो थी वो भारत से लौट गई। 323 ईस्वी पूर्व सिकंदर जब बेबीलोन पहुंचा तो वहां पर बीमार पड़ जाने के कारण उसकी मृत्यु हो गई। तो वो भी काफ़ी बीमार पड़ गया था और उसकी क्या हुई, मृत्यु हो गई थी। नोट करने वाली चीज़ क्या है यहाँ पर, सिकंदर को अलेक्जेंडर तृतीय के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। सिकंदर को किस नाम से जानते हैं, तो अलेक्जेंडर तृतीय के नाम से सिकंदर को जाना जाता है। सिकंदर अपनी मृत्यु तक विश्व की अधिकतम भूमि उसने जीत ली थी, इसलिए उसे विश्व विजेता भी कहा जाता है।
ठीक है, अपनी मृत्यु से पहले उसने बहुत ज़्यादा जो जगह थी वो जीत रखी थी, इसलिए उसे विश्व विजेता भी कहा जाता है। भारत में सिकंदर का क्या प्रभाव पड़ा वो देख लेते हैं। तो भारत पर सिकंदर का प्रभाव पूछा जाता है 2016 और 18 में पूछा भी गया है, 19 में। तो देखिए राजनीतिक प्रभाव पड़ा, सांस्कृतिक प्रभाव पड़ा, आर्थिक प्रभाव पड़ा, ठीक है। तो कई तरीके से प्रभाव पड़े थे। राजनीतिक में क्या कि राजनीतिक जो थे, पहले लोग लड़ते रहते थे आपस में, भारत के राजा थे, लेकिन जैसे ही सिकंदर आए तो वो सारे एक हो गए। उन्हें पता लग गया कि वो अकेले तो जीत ही नहीं सकते सिकंदर से, क्योंकि वो पूरा विश्व जीत कर आ रहा है, ठीक है। तो ये लोग एक हो गए, तो थोड़ी एकता बढ़ी इनके अंदर, ठीक है। सांस्कृतिक भी प्रभाव हुआ क्योंकि ये लोग थे यूनान के, ठीक है, वहाँ से भाई कई सारी चीज़ें लेकर आ रहे थे, ठीक है। जैसे मेगस्थनीज आया था भारत में, तो वो उसने कई सारी चीज़ें यहाँ पे बताई, कई सारी चीज़ें दी, तो सांस्कृतिक प्रभाव पड़े, आर्थिक प्रभाव पड़े, क्योंकि वो सब कुछ नष्ट करता हुआ आ रहा था, तो आर्थिक प्रभाव भी पड़े, ठीक है। अब हम जान लेते हैं कि सिकंदर जब भारत में आया तो उसके क्या राजनीतिक प्रभाव रहे, ठीक है। 2023 में एक क्वेश्चन पूछा भी गया है। तो पहला ये था कि सिकंदर के आक्रमण ने उत्तर पश्चिम के जो शासक थे उनको राजनीतिक एकता का पाठ पढ़ाया। तो मैंने आपको बताया कि जो सिकंदर भारत में आया था तो उसने शुरुआत कहाँ से की थी, तो उत्तर पश्चिम के जो राज्य थे वहाँ से उन्होंने उसने हमले करने शुरू किए थे, ठीक है। वहाँ आक्रमण किया, फिर धीरे धीरे वो अंदर आने की सोच रहा था, लेकिन वो अंदर आ नहीं पाया। तो उत्तर पश्चिम के जो शासक थे पहले वो आपस में ही लड़ते रहते थे, ठीक है, एक दूसरे के राज्यों पर कि कैसे भी उन पर कब्जा मिल जाए, ठीक है, जितनी भूमि वो हथिया पाए हथिया लें। लेकिन जब सिकंदर आया तो उन्हें समझ में आ गया कि उससे जीतना आसान नहीं, क्योंकि वो पूरे विश्व को जीत कर आ रहा है, ठीक है। तो इसलिए फिर वो क्या हुआ, एक हो गए। तो राजनीतिक एकता का पाठ वो पढ़े। दूसरा है कि राजनीतिक दुर्बलता के साथ साथ भारतवासियों को अपनी सैनिक दुर्बलता का भी पता चला। पहले जो भारत के शासक थे उन्हें लगता था कि उनसे शक्तिशाली कोई नहीं है, ठीक है, उन्हें कोई नहीं हरा सकता, ठीक है, क्या कमी है क्या नहीं है उन्हें पता ही नहीं चलता था। लेकिन जब सिकंदर आया, उन्होंने सिकंदर की सेना को देखा, देखा कि वो कैसे युद्ध करते हैं, कैसे क्या करते हैं, तब उन्हें पता चला कि उनके जो सैनिक हैं वो कितने दुर्बल हैं, ठीक है, उनमें कितनी वीकनेस है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें उन्हें पता चली। तीसरा कि भारतीयों ने यूनानी, यूनानियों की सेना की सुशिक्षा, सुसंगठन तथा युद्ध कौशल का महत्व सीखा, ठीक है। तो वही था कि जो भारतीय थे, कुछ भारतीय भी उनमें शामिल थे सिकंदर की सेना में, ठीक है। तो उन्होंने क्या हुआ, सीखा कि यूनानी जो थे उनकी जो सेना थी कैसे सुसज्जित थी, ठीक है, वो शिक्षित थे सारे के सारे, कैसा संगठन बना के वो युद्ध करते थे, युद्ध के कौशल में बहुत पारंगत थे वो, तो ये सारी चीज़ें सीखने को मिली, ठीक है। तो ये राजनीतिक प्रभाव था। सांस्कृतिक प्रभाव की अगर हम बात करें तो भारत में यूनानी कला के सम्मिश्रण से गांधार शैली का विकसित विकास हुआ, ठीक है। जो गांधार शैली थी ये पाकिस्तान का जो एरिया है वहाँ पर ये विकसित हुई थी, क्योंकि वहीं पे एरिया में जो यूनानी थे वो रहे थे, वहाँ पर जो थे हमले वगैरह उन्होंने किए थे। तो सांस्कृतिक प्रभाव में ये था कि जो गांधार शैली थी उसका विकास हुआ। दूसरा कि भाषा एवं साहित्य यूनानी साहित्य से प्रभावित हुआ, ठीक है। जो भाषा साहित्य था भारतीयों का, ये यूनानी साहित्य जो था उससे प्रभावित हुआ। तीसरा कि चिकित्सा के क्षेत्र में भी एक दूसरे को इन्होंने प्रभावित किया, ठीक है। तो चिकित्सा के क्षेत्र में भी बहुत ज़्यादा जो ज्ञान था वो उसका आदान प्रदान हुआ।
तो ये थे सांस्कृतिक प्रभाव। आर्थिक प्रभाव की अगर हम बात करें तो आर्थिक प्रभाव क्या हुए? सिकंदर के आक्रमण के फलस्वरूप व्यापार के जो मार्ग थे वो विकसित हुए। इससे पहले क्या था कि भारतीयों को तो मार्ग पता नहीं थे कि कैसे हमें यूरोप तक पहुंचना है, कैसे जाना है। तो जब सिकंदर वहाँ से आया तो कई सारे मार्ग जो थे वो विकसित हुए। तो वही था कि सिकंदर के आक्रमण के फलस्वरूप व्यापार के जो मार्ग हैं वो विकसित हुए, तो व्यापार जो है वो बढ़ गया। दूसरा कि व्यापार व सॉरी भारत व यूनान के मध्य व्यापारिक जो संबंध थे वो भी स्थापित हो गए, ठीक है, क्योंकि उसके बाद मेगस्थनीज भी भारत आया था। तो भारत और यूनान के मध्य में क्या हुआ, व्यापारिक जो संबंध थे वो स्थापित हुए। तीसरा कि जल मार्गों और स्थल मार्गों से वस्तुओं का आदान प्रदान होने लगा, ठीक है। तो जल मार्गों की खोज हुई काफ़ी सारे, स्थल मार्गों का पता चला कि कैसे किस देश में कैसे पहुंचना है, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ, कई सारी जो वस्तुएं थी उनका आदान प्रदान हुआ, ठीक है। मसाले वगैरह भी धीरे धीरे करके आगे के समय में अंग्रेज भारत है, ठीक है। तो इन्हीं रास्तों से इसकी पहचान हुई थी, ठीक है। तो ये प्रभाव थे, ये पूछे जाते हैं एग्जाम में, इन्हें अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। तो सिकंदर के बारे में इतना ही है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.